वेलकूम तू आस्यान आर्ट प्लीज सब्सक्राइब लाइक शेर एंड फॉलो असरा में हूं मैं हूँ आस्यान और आप देख रहे हैं आस्यान आर्ट आज हम जैस कप्रे से दागे निकलते हैं उसको एपलिक करना सीखेंगे यहां पर हमने दो तरीकों से एपलिक की हैं अब यह हमारे पास कप्रा है इसके सिरे से दागे निकलते हैं जब हम इसको एपलिक करते हैं तो उसके बार भी साइड से इसके दागे निकलते हैं और इसको बनाना मुश्किल होता है आज हम इसको दो आसान तरीकों से लगाना जिस पेटरन की हमने एपलिक करनी है उसको हम यहां पर ड्रा करके इसके कटिंग कर लेंगे कि यहां पर इसके कटिंग कर ली है अब दूसरे तरीके से एपलिक करने के लिए हम जो भी पेटरन ड्रा करेंगे उसके हमने डबल कटिंग करनी है तो यहाँ पर इस कपड़े पे हमने दो कटिंग कर ली है एक हमारे पास सिंगल है अब जो हमने कपड़े पे सिंगल कटिंग की है इसके जो साइट से दागे निकल रहे हैं इसको हम लाइटर की मिलत से साइट से जला रहेंगे आप इसको काविया की मिलत से भी बिना सकते हैं काविया गरम करने के बाद इसी तरह से इसके राउंड में यूँ गुमा ले जिसकी विज़ा से इसके ये दागे पक्के हो जाते हैं अब इसको हम यूँ फॉल्ड करके इसकी एपलिक करेंगे अब हमारे पास जो दूसरा तरीका है इसमें हमने ये इस कपड़े की डेबल कटिंग की है तो इसको हम साइड से पहले कच्छा कर लेंगे हाथ की मदद से हम इसके जो साइड के किनारे हैं उसके हम यूँ कच्छा टांका लेती हुए इसके इस पूरे राउंड को हम कम्प्लीट कर लेंगे झाल झाल यहां पे इसको हमने कम्प्लीट कर लिया है अब इस थागे को हम पकर कर लेंगे अब यहां पे हमने इसको बिलकुल बंद कर लिया है इसको हम सेंटर से यूँ अलग करके यहां पर इसकी हम कटिंग करेंगे इसको हम दर्मयान से यूँ पकड़के एक साइड पे हम इसकी हलकी सी कटिंग कर लेंगे अब यहां पे हमने इसकी कटिंग कर ली है अब इसके अंदर से इस कप्ड़ को हमने यूँ मोग के निकालना है और इसको सीधा करना है जो हमने अंदर इसकी हाथ से सिलाई की हैं ताकि वो इसके अंदर चली जाए अब यहां पे हमने इसको सीधा कर लिया है अब यहां पर हम इसको कपड़े पर लगाएंगे तो जिस साइट पर हमने कटिंग की है इसको हमने कपड़े की नीचे तरफ रखना है और यहां जो इसके यह किनारे हैं इसके जो ऊपर है इसके अंदर हमने गुम एपलिक करनी है जहां पर हमने इसको लगाना है वहां पर हम इसको सेट कर लेंगे पहले अब यहां पर हम स्वी को उपर की तरफ निकालेंगे अब इसके अंदर से हम स्वी को निकाल लेंगे एपलिक के हमने बैसिक स्टेट सीखे थे इसको भी हमने दो तरीकों से लगाना सीखता आपको उसमें से जो टीक लगे उसी से इसको बना लें अब यहां पर इस दागे के बिलकुल बरावर ही हमने इस कपड़े के अंदर से स्वी को नीचे की तरफ निकालना है अब पिर से उसी तरह से हमने इसके साथ स्वी को नीचे की तरफ निकालना है और यह इसको बराबर रखते हुए इसको हम complete कर लेंगे कर लेंगे झाल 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 यहाँ पर हमने इसको कम्प्लीट कर लिया हैं इससे इसके दागे बिल्कुल भी नहीं निकलेंगे अब इसके बाद जो हमने दूसरे पेटर्ण की कटिंग की थी इसको लगा नाम सीखेंगे इसके साइड हमने लेटर से जला लिये थे अब इसके किनारे को हम डिजाइन के हिसाफ से फॉल्ड करती हुए उसी बेसिक स्टेच से हमने इसकी स्टेचिंग करनी है अब यहां पर हम इसको यू सेट कर लेंगे और इसके बाद उसी तरह से हमने जो बेसिक स्टेच है उसी से हम इसको लगाएंगे अब इसके साथ ही हम इसको यू फॉल्ड करते जाएंगे अब। झाल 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 अब यहां पर हमने इसको कम्प्लीट कर लिया है झाल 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 झाल